दोस्तो ट्रेन में सफर करते समय पंखे के पास बनी इस जाली को तो आपने बहुत बार देखा होगा लेकिन क्या आपको पता है कि इसको ट्रेन में क्यों बनाया जाता है अगर नहीं तो चलिए मैं आपको बताता हूँ इस जाली को roof ventilator कहते हैं आपको पता है कि गरम हवा हमेशा उपर की तरफ जाती है जब ट्रेन में भीड जादा हो जाती है तो उसमें गरम हवा बनने लगती है और ये हवा ट्रेन के उपर की तरफ ही जाती है जिस वजह से इसको निकालना जुरूरी है और इसको उपर से ऐसे ढख दिया जाता है ताकि बारिश के दुरान पानी ट्रेन के अंदर ना आए दोस्तों इसे roof ventilator system कहते हैं अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को like and channel को subscribe जूरूर करना